देखिए दोस्तों, यदि साइन इनवर्स, टेन इनवर्स और कोसेक इनवर्स के मुख्य मान ज्ञात करते हुए इनके कोणों में माइनस आता है तो इनका जो माइनस है हम इनको इनसे आगे लिख लेंगे। देखिए जैसे कि साइन इनवर्स माइनस के एक्स को माइनस के साइन इनवर्स एक्स, इसी प्रकार टेन इनवर्स माइनस के एक्स को माइनस के टेन इनवर्स एक्स, इसी प्रकार कोस इनवर्स माइनस के एक्स को माइनस के कोसेक इनवर्स एक्स। ठीक है दोस्तों, लेकिन यदि कोस इनवर्स माइनस के एक्स, कोट इनवर्स माइनस के एक्स और सेक इनवर्स एक्स के मुख्य मान ज्ञात करते हैं, इनके कोणों में माइनस आता है तो हमें इन तीनों को पाई यानी कि 180 में से घटाना पड़ेगा। जैसे कि पाई माइनस के कोसेक इनवर्स एक्स, इसी प्रकार कोट इनवर्स माइनस के एक्स को pi minus cot inverse minus के एक्स, कोट इनवर्स माइनस के एक्स। इसी प्रकार यदि सेक इनवर्स माइनस के एक्स के कोण में माइनस आता है तो इसे लिखें pi minus sec inverse minus के एक्स। यानी कि यदि साइन इनवर्स, टेन इनवर्स और कोसेक इनवर्स के कोण में माइनस आता है तो इनका जो माइनस है हम इन्हें इनसे आगे लिख लेंगे। और यदि अगर कोस इनवर्स, कोट इनवर्स और सेक इनवर्स के कोण में माइनस आता है तो इन्हें हमें पाई यानी कि 180 में से घटा लेंगे। इस प्रकार हम इनका मुख्य मान ज्ञात कर लेंगे। Thank you.